हेलो दोस्तों वैलकम टू नेरिक एंटरटेन्मेंट मैं हूँ अपके साथ मोहिनी शिर्मा आज जिसे सदी का महनायक कह जाता है जो पाच दशकों से भी जादा समय से बॉलिवोड में धूम मचाए है लेकिन जब फिल्म के शुरुआत हुई तो लगा कि अब घर वापस जान और जिस फिल्म ने उनकी जिन्दिकी को बदल दिया वो थी 1973 में आई जंजीर जंजीर से अमिताब एंग्री यंग मैन की इमेज वाले एक्टर बन गए और वो फिल्म बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हुई लेकिन क्या आप जानते हैं कि जंजीर असल में अमिताब के एक बड़ा रास्ता खोल दिया और यह फिल्म अमिताब की जोली में आगिरी कैसे मिली अमिताब को जंजीर इसके पीछे की कहानी वाके में काफी दिलचस्त है दरसल मेहरा ने जंजीर की कहानी पर फिल्म बनाने का फैसला किया था तब रोमैंटिक फिल्मों का ही दोर चल लेकिन हरहाल में फिल्म बनाना चाहते थे प्रकाश मेहरा सबसे पहले इस फिल्म की कहानी को लेकर कर शमी कपूर के पास पहुंचे लेकिन शमी कपूर की borrowing यह कह करा मना कर दिया लेक्वें हीरो का ना तो को ऐ गाना वें हिस्सक्र करता है और नहीं मुस्कुराता जिसके बाद प्रकाश महरा धर्मेंद देवानंद और दिलीब कुमार के पास भी कहानी को लेकर पहुंचे थे बतौर निर्माता ये प्रकाश महरा की पहली फिल्म थी इसी फिल्म के साथ पहली बार सलीम जावेद की जोडी बनी जब सब्सक्राइब ने इंकार कर दिया तो प्रकाश महरा उसे लोट आए और यह सोचने लगे कि कौन उनकी फिल्म के लिए फिट बैठेकां ऐससे में उनके लिए मशी 35 राएत फिल्म में शेयर खान का रोल कर रहे प्रांड साहब साहब ने प्रकाश मिहरा अमिताब खुद भी इस फिल्म के मिलने से हैरान थे उन्होंने जावेद अक्तर से इस बारे में पूछा भी था कि उनकी लगतार फिल्में फ्लॉप हो रही है फिर यह फिल्म उन्हें क्यों उफर की गई जिस पर जावेद शाप ने कहा कि उन्होंने बांबी टुगुवा मे अमिताब आज भी यह नहीं समझ पाए कि आखिर उस चुइंगम वाले सीन का उन्हें जंजीर मिलने से क्या रिष्टा है जंजीर अमिताब के करियर का टर्निंग पॉइंट थी इसके बाद अमिताब ने हर तरह की कैरेक्टर प्ले किये और एक के बाद एक वो सफल फिल्में देते रहे आज भी जंजीर फिल्म को पसंद करने वालों की कमी नहीं है यह वो फिल्म है जिस फिल्म ने कई लोगों की जिन्दिकी को बदल कर रख दिया आपको इस स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए अभी तक के लिए इतना ही देखते रहें कर दो